इस वीडियो में अपने पार्ट सेकिंड देखेंगे आपके चेप्टर नमबर टू का की जिसके इंदर अपने जानने के स्तरोत के बारे में पढ़ रहे थे और जानने के स्तरोत का क्या है हमने पढ़ाता कि उनके उजारों का ध्यन करते थे कौन करते थे पूरा तत्तव विद पूरा तत्तव विद क्या करते थे उनके उजारों के धार पर कि वो किस परकार के उजार यूज कर रहे हैं क्योंकि पूरा पाशान यूग या मध्य पाशान यूग उसके बाद धातू यूग तो अलग-अलग यूगों में क्या है उजार प्रटी नहीं हुआ करती थी ऐसे तो है नहीं कि जमीन जाइदा छोड़के जाते थे महल बनाए हुए थे उन्होंने वो सिर्फ क्या है अधियारों का इस्तेमाल किया गरते थे यह थार्यार क्या लग लग चीज़ों के लिए काम आते थे फलोगेरे काटने के लिए मास काटन कि वो किस परकार के थे उनकी मानसिक विकास किस परकार का हुआ था उनका मानसिक विकास जो है कि दिमाती तोर पर कितने बुद्धिमान हो चुके थे किस परकार के या कितने टेक्निक के होजार इस्तिमाल किया गरते थे उसके अधार पर पर पुरात्वत तब्विद क्या ह उस प्रारंबिक मानव की करकाईयों के बारे में बताते हैं, उनके जीवन के बारे में पता लगा पाते हैं, नेक्स पॉइंट जो आता है अपना, वो आता है निवास स्थान, नेक्स पॉइंट क्या है, निवास स्थान, तो नेक्स पॉइंट के अंदर देखें, निवास पहली चीज सबसे ज़्यादा गोर करने वाली है कि जैसा कि मैंने बताया था कि जितनी भी दुनिया की सब्वेताई हैं सब्बेताई हैं, जहां आदमे क्या है सब्बे होकर बसने लगा था, एक समाज की रूप में वो रहने लगा था, उसकी रित्ती रिवाज होने लगे थे, उसकी संसकर्तियां बनने लगी थी, वो क्या है, धरम की रूप में या अने प्रकार से, वो क्या है, किसी एक इश्वर यह सक्टी को मानने लगा था, चाहिए, वो प्रकर्ति की पुजा करता था चाहिए, वो किसी और चिज्च की, यहरि वो एक सब्वे मानव बन गया था, तब भी वो कहा रहते थे, सारी सब्वेताएं कहाँ पर पाई जाती है, नदियों के किनारे के पास पाई दोती है, सारी की सारी सब्वेता हैं कहां मिलेगी, नदियों के पास मिलेगी, जो है जैसे सिंदू गाटी सब्वेता है, वो है सिंदू नदी के पास, ठीक है, या नील नदी गाटी सब्वेता है, जो मिसर की सब्वेता है, ठीक है, वो नील पास है इसी सिंदू के साथ सिंदू सरसोती नदी वाली है ठीक है तो चाहिए रोम की है युनान की सब्वेता है ये सारी सब्वेता है किसी ने किसी नदी के पास है किसी ने किसी नदी का इस्तेमाल वहाँ जरूर है वहाँ नदी आस पास से गुजर रही है जैसे कि मैंने चो उसे दूसरे स्थान पर जाते थे तो उसी परकार से उनके जीवन में जो रहने का स्थान होता था यानि वो रहते कहां थे हाला कि उनका जीवन शुरुआत में क्या था गुमकड था बाद में जब उत्पादन करने लगे भोजनगा तब वो कहां रहते थे दोनों जो रहने का स्थान हुआ करता था यानि रहने के लिए वो जगए ढूंडते थे वो ऐसी हुआ करते थी जो किस के पास हो नदी जील तलाब इस परकार के स्थान वो ढूंडा करते थे जहां पर क्या हो नदी हो जील हो तलाब हो इस परकार के स्थान वो क्या है रहने के लिए ढूंडते थ इसके कारण है पहला कारण खुद की पानी की पूरती हो सके यानि जो पानी की आप सकता उनको है पीने के लिए चाहे वो किसी परकार का यूज करते थे वो पानी की पूरती उनकी स्ट्वेम की हो सके दूसरा कारण कि जानवर भी जो है वो नदी जील और तलाब के पास पानी पीने के लिए आते थे और पानी पीते हुए जानवर का सिकार क्या हो सकता है आसानी से हो सकता है तो वो उस तरीके से भी क्या है नदी जील या तलाब के पास रहते थे कि भी यहां जानवर का सिकार अपने असानी से कर पाएंगे तीसरा कारण नदी जील तलाब के पास बनस्पती अच्छी मिलती है फल या फूल जो भी उनके खाने पेने के लिए कंद मूल का इस्तिमाल क्या करते थे वो वो सारी चीजे नदी जीलों के तलाब के पास किया अपने आपे उत्पादित की हुई मिलती थी उनको क्या है परियास नहीं करना पड़ता था और ज्यादा अधिक मात्रा में मिला करती थी पानी के स्थरोतों के पास इसलिए उनके रहने के स्थान जो है आप अपनी बुक में भी मैप में देखोगे अगर आपे बुर्ज होम है भीम बेट का है या कुरनूल गुफाएं है उसगी है तो ये सारी जगह कहां है सिर्फ और सिर्फ के है नदियों के पास है जैसे गंगा नदी के पास चिरांद है या ये जो बुर्ज डॉम है ये सिंदू नदी या उसके सायक नदियों के पास है भीम बेट का है नरमदा नदी के पास तापती नदी के पास ये गुदावरी नदी के पास जो चेतर है उनी चेतरों के पास क्या है वो रहा करते थे इसके पीछे कारण मैंने बताए खुद खाने पीने की वस्तु हैं, फल है, कंद मूल है, या और चीजे जो खाने की उनको मिल सकती है बनिश्पति के दवारा, वो सारी के सारी क्या है, वहाँ उनको प्राप्त हो सकती थी नदी के स्त्रोतों के पास, तो अगर आप से परसन पूछा जाए कि उनके निवास का स्थान क सा होता था, तो सिधा सा उत्तर होगा, जल के स्त्रोत, जल के स्त्रोत के आसपास रहना पसंद करते थे, ताकि उनको आसानी से, जल के स्त्रोत का मितलब क्या होगा, नदी, तलाव, जील, ताकि उनको क्या हो सके, आसानी से, सारी जो तीन कारण बताए थे मैंने, वो पूरे हो सके ठीक है next अपना point आता है आग की खोज सबसे बड़ी उपलवदी आदी मानों की सबसे बड़ी खोज उस समय की जो थी वो थी आग की खोज आग की खोज करने के बाद तो जैसे मनुश्य का जीवन पूरा ही बदल गया उसके जीवन जीने का उसके खाना खाने का उसके रहन सहन का सारा जो तरीका था वो आग की खोज के बाद बदलता गया लगातार उसने तरकी करना शुरू कर दिया अब जैसे कि अपने बात की थी कि वो रहने का स्थान जूनते थे नदियों के पास तो कृष्णा नदि के पास क्या है कुरुनूल की गुफाए मिलती है कहा कृष्णा नदि जो है भारत के अंदर दक्षन भारत में वहाँ कुरुनूल की गुफाए मिलती है वहाँ पार क्या है सबसे पहले राख के साक्षे मिले हैं राख के साक्षे मिले हैं और राख किसकी होती है भई कि अगर कोई चीज जलाई जाए कोई चीज जली हो ठीक है तो जलने के बाद क्या होता है उस चीज का क्या बचता है आउसेस बचता है किसके रूप में बचता है राक के रूप में बचता है तो ऐसा माना जाता है कि इस प्रारम में जो इन गुफाओं में आदी माना रहता था वो क्या गरता था उसने आग जलाना सीखा था तो उसी के आउशेस के राक के रूप में आजे हमारे पूरा तत्तमवीदों को इतिया मास क्या है एक समें के बाद बदबू आने लग शेती है उसमें वो खाने योगी नहीं रहता है अब बदबूदार चीज भले वो क्या है आधिमानव था जाणवरों की तरह है जीवन था लेकिन जानबर भी तो बदबूदार चीज नहीं खाते ठीक है तो मास का संगरे कर नहीं सकते थे उनको सिर्फ क्या है वनस्पति यह चीजों पर डिपेंडिड रहना पड़ता था आसरित रहना पड़ता था लेकिन जब से उन्होंने आग की खोज कर ली तो उसके बाद क्या हुआ अब वो के है मास को भुन कर खाने लगे थे आग की साहिता से मास को भुन कर खाने लगे थे अब भुना हुआ मास होता था तो खाने में भी अच्छा लगता था उनको दूसरा क्या है उसको एक समय से ज़्यादा समय के लिए वो स्टोर करके रख सकते थे बाद में उसका ख बोजन को पका कर खा सकते थे और संग्रे करके रख सकते थे दो फाइदे हो गए दूसरा तीसरा फाइदा क्या आप जाता है रात को उन्होंने क्या है जब उनको रोसनी की आवसकता होती थी उजाले की आवसकता होती थी परकाश की आवसकता होती थी तो वो क्या कर सकते थे आग का इस्तेमाल कर सकते थे उसके लिए तीसरा कारण आग से देखा होगा आपने कार्टून्स वगेरे में कि जो जानवर हैं जंगली जो जानवर हैं सेर है वगेरे खतरनाख जो जानवर थे वो क्या होते थे आग की साहिता से दूर रहते थे यानि उन जंगली जानवरों को ड्राने के लिए उनको अपने से दूर रखने के लिए उनसे अपना बचाओ करने के लिए वो क्या है आग का इस्तेमाल करते थे यानि आग आने के बा परकास का साधन हो गया था, संघ्रय करके रख सकता था, पका हुआ बोजन जो होता था, वो खराब नहीं करता था, तो ये क्या है आग के बोज़धा फायदे हो गए, थर्ड चीज है, नाम और तितियां, नाम और तितियां, उस समय के काल का निर्धारन की इस परकार से किया जाता है आदी मानों के या आरंबिक मानों के बो देखो इसको अपने बांटते हैं तीन भागों में पूरा पाशान युग ये तो गया पहला दूसरा हो गया मद्दे पाशान युग और तीसरा हो गया नव पासान यूग अब देखो ये काल माना जाता है जब शुरुआत में मान लो बीस लाक साल पहले से लेकर बीस लाक साल पहले से लेकर अपने सुरू करते हैं और आ जाते हैं बारा हजार साल पहले कब आ जाते हैं बारा हजार साल पहले का समय हो वो क्या था पूरा पासान यूग था आज क्या चल रहा है दोजार बीस तो आज से बारह हजार साल पहले का जुग यूग है वो पूरा तत्विद क्या मानते थे उसको मानते थे पूरा पासान यूग उस समय क्या है सिर्फ और सिर्फ मत्तर के इसका इस्तेमाल किया जाता था मानों के दुवारा पत्थर का ही इस्तेमाल किया जाता था ठीक है उसके लिए क्या है जो ओजार बनाए जाते थे उसके दौरा वो सारे क्या है पत्थर के दौरा थे ठीक है तो इस पासान काल को क्या है तीन भागों में बंटा गया दूसरा आ जाता है मध्य पाशान यूग ये तकरीबन क्या है 10,000 साल पुरवाज से और इसके थोड़े समय बाद यानि मध्य पाशान के थोड़े समय ही बाद 9 पाशान यूग आ जाता है क्योंकि मध्य पाशान यूग क्या है सबसे छोटा यूग है पासान यूग का, क्योंकि इस समय तक आने के बाद क्या है, मानव ने आग की खोज की, और धीरे-धीरे क्या है, उसकी जो तकनीक की खोजे हैं, वो लगातार क्या होते गई, विक्षित होते गई, और जल्दी-जल्दी उसने क्या है, अन्य परकार के चीजें खोजना भी पर जहाल है, दो हजार साल बाद है, दस हजार साल पहले हो रहे, नव पाशान यूग, उसके थोड़े ही समय बाद, ये तो हो गया, नाम और तिथियां, उसके बाद है बदलती जलवाईू, देखो, लगबग, लगबग, बारा हजार साल पुरो, यानि, अभी हमनेतितियां पड़ी, उसके हिसाब से क्या हो गया, पूरा पाशान काल, पूरा पाशान काल, इस समय में क्या है, अचानक से पर्थ्वी की जलवाईू में प्रिवर्तन आया, और गर्मी बढ़ना सुरू हो गया, जो गर्मी बढ़ी, तो उसके कारण क्या है, घ तेजी से इन में वर्दी हुई, अब इनको खाने वाले जो जानवर थे, उनकी भी क्या है, वर्दी जो है, उनकी जो संख्या है, उसमें भी लगातार तेजी से वर्दी हुई, यानि जलवाईयों में प्रिवर्तन हुआ, कैसा प्रिवर्तन हुआ, थोड़ी गर्मी बढ़ी, और गर्मी बढ़ने की कारण क्या हुआ घास बनस्पती बगेर है इनका उत्पादन अधिक होने लगा यानि सिद्धी बरफ पढ़ती है या ज्यादा ठंडा मौसम हो तो इस पर कारण की बनस्पती उत्पादन होना संभव नहीं है लेकिन गर्मी बढ़ने की कारण ऐसा हुआ और जो पालतू जानवर हैं जैसे की गाए है या अन्य जो घास बगेर खाने वाले जानवर थे हीरन है बारा सिंगा भेड़ बकरी ये जानवर क्या है इनकी संख्या जादा हो गई और इनको यानि भेड बकरी या गाय वगरे हैं इनकी संख्या बढ़ी तो इनको खांकर जो जिन्दा रहने वाले थे जैनि जो सिकारी जानवर थे हैं henike बढ़ने लगी है तो यह क्या है जल्वैउ के परिवरतन के कार्ण में भी करने लगा इस परकार से मास्कों दूप में भी नहीं के लिएैस टा Eli यानि एक तरीके से दूसरे जानवर का सिकार करने के लिए भी वो क्या है वो दूसरे जानवर का मास का टुकड़ा वाँ छोड़ते थे ठीक है मचली को पकड़ने के लिए या बड़े जानवर का सिकार करने के लिए वो इस पर कार के कारिये करने लगे जिससे उनका भी विका जीवन जो है वो पसंद नहीं रहा कि बार-बार एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर घूमें, वहां बोजन ढूंडें, उसके बाद वहां बोजन समापत हो जाएं, तो हमें दूसरे स्थान पर जाएं, तो वो इतनी महनत बहुत जादा हो जाते थी, सिकार को पकड़ना, उसके लिए इंतजार करना, ढूंडना, तो ये बहुत जादा मुस्किल काम था उसके लिए, इसलिए माना होने क्या है, धीरे-धीरे इतपर करते इससे सीखा, कि वो बोजन का उतपादन किस परकार से कर सकता है, ठीक है, तो मान लीजीए, किसी ने क्या है, सिदे कोई तो इस परकार की जो विकास करम है, वो आदिमानों ने देखा, तो उसके समझ में आया कि इस परकार से क्या है, हम भी क्या है, किसी चीज का उतपादन कर सकते हैं, अपने भी क्या है, फसले उगा सकते हैं, जैसे कि मैंने फ़र्स चेप्टर में बढ़ाया था आपको, कि ज दोगी करशीगी थी उतर भारत के अंदर गठ तो वहां के आमानों इस पर कार की खेत्टी करना सिखा दूसरा सत्पूरा विद्याचल की जो परवत मालाई है नर्मदा नदी है वहां पर क्या किया था वहां पर सबसे पहले चावल का उतपाधन किया था भारत की सब्भेता के तो ये क्या है अलग-अलग स्थानों पर मानवनी क्या है अब बोजन का उत्तपादन करना सिखा और वो अनाज एकठा करकर रखने लगे थे उनको अनाज के दौरा जो चीजे बनानी थी वो भी मनाना वो दीर दीर सिखे थे अनाज को भून कर खाना सिखा ठीक है तो आग का आवसकार तो पहले कर लिया था तो इस परकार से क्या है खेती का उन्होंने शुरुआत की नेक्स आता है पसूफालन अब वो खेती कर रहे थे तो उनको क्या है खेती की दोरान जो महनत उनको लग रही थी ठीक है एक स्थान से दूसरे स्थान उपर समान को डोने में भी उ और साथी साथ क्या है उनको इस परकार के पेपदार्थ चाहिए होते थे जिससे वो अपना क्या है जो शरीर का विकास है वो सुदूर्ड तरीके से कर सके इसलिए उन्होंने क्या है पसूफालना शुरू कर दिया इस परकार के पसूफालना शुरू कर दिया जो उनके हुए यहुए इस भरकार की पस्वों उसने पालना प्रारंद कर दिया तो सब्सके बार्प से आखहते हैं कि आख्घेट संग्राइसे लेकर रहें उसले की स्थ तरीका है उसमें किस परकार से बदलाव आता है और लगातार वो विक्सित होकर इतनी बड़ी-बड़ी सब्वेताओं का निर्मान करते हैं और आज तक मुनुष्य क्या है आज कि स्थिति में किस परकार से कहुंचता है वो इसी चैप्टर के नेक्स्ट पार्ट में इसको करेंगे इतने के लिए आप इसको देखिए समझी हो और यहां तक क्या क्यों सनन्सवर नोटबुक में कीजिएगा धन्यवाद